Hello everyone, welcome to gk by Gurjit mam YouTube channel. How is your preparation going on? I hope it will be good. और इस प्रिपरेशन को और बेहतर बनाने के लिए आज की video देखते हैं। आज की video में हम करेंगे national highways in Haryana. Haryana में national highway से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि HSSC ने अब तक जो एग्ज़ाम हुए हैं यहाँ से कोई भी क्वेश्चन नहीं उठाया और नेक्स्ट जो आपके एग्ज़ाम आएंगे तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। तो स्टार्ट करते हैं आज की video. फर्स्ट क्वेश्चन आता है, यात्रियों की सुविधा हेतु हरियाणा में किन नामों से बसें चलाई जाती हैं? ऑप्शन ए है Sarathi, option B Haryana Gaurav, option C है हरियाणा उदय, ऑप्शन डी है सभी। Try to attempt this question. Answer is D, सभी, क्योंकि हरियाणा में ये सभी नाम से बसें चलाई जाती हैं। जैसे सारथी की बात करें तो ये चंडी चंडीगढ़ से दिल्ली गुरुग्राम तक जाती है और ये वोल्वो बसेज हैं। और हरियाणा गौरव की बात करें तो आम आदमी के लिए बसेज हैं। हरियाणा उदय जो बसेज हैं वो सीएनजी बसेज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा राज्य में यात्री परिवहन का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ? ऑप्शन ए है 1972, ऑप्शन बी 1976, ऑप्शन सी है 1980, ऑप्शन डी है 1978। Try to attempt this question. Answer is A, 1972 में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हरियाणा में कितने वायुसेना स्टेशन हैं? ऑप्शन ए है Sirsa, option B Ambala, option C A और बी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। Try to attempt this question. Answer is C, A और बी दोनों, यानी कि हरियाणा में सिरसा और अंबाला में दोनों जगह एयरफोर्स स्टेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा में नया प्रस्तावित एनएच कौन सा है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये। ऑप्शन ए है NH one fifty two D, option B है NH twenty five, option C है NH sixty five, option D है NH one fifty five. Try to attempt this question. Answer is A, NH one fifty two D. ये हरियाणा में नया एनएच प्रस्तावित है और ये कहाँ पर प्रस्तावित है? ये महेंद्रगढ़ में, क्योंकि अब तक क्वेश्चन क्या आता है HSSC के अकॉर्डिंग हरियाणा के किस डिस्ट्रिक्ट में कोई भी national highway नहीं है, तो आंसर होता था महेंद्रगढ़। लेकिन अब महेंद्रगढ़ के लिए भी एनएच प्रस्तावित हो चुका है जिसका नाम है NH one fifty two D. Next question is, National Highways Authority of India कब बना था? ऑप्शन ए है 1987, option B 1988, option C 1995, option D है 1991। Try to attempt this question. Answer is B, 1988 में बना था और इसने काम कब शुरू किया था? 1995 को काम करना शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, भारत के सबसे लंबे एनएच फोर्टी फोर की लंबाई कितनी है? ऑप्शन ए है 3745 किलोमीटर, ऑप्शन बी है 3545 किलोमीटर, ऑप्शन सी है 4702 किलोमीटर, ऑप्शन डी है 3045 kilometre. Try to attempt this question.
Answer is A, 3745 kilometre. Next question is N H seventy three plus N H seventy two का नया नाम क्या है? यानी कि एन एच सेवेंटी थ्री और सेवेंटी टू को मिलाकर एक नया एन एच बनाया गया है, उसका क्या नाम है? ऑप्शन ए है एन एच एट, ऑप्शन बी है एन एच नाइन, ऑप्शन सी है एन एच सेवन, ऑप्शन डी है N H twenty two. Try to attempt this question. Answer is C, N H seven इसका नया नाम है और ये शहजादपुर से काला अम जाता है। Next question is N H seventy three A का नया नाम क्या है? क्योंकि हरियाणा में और देश में कई एन एच के नेम चेंज हुए हैं या फिर दो को मिलाकर एक नया नाम दिया गया है। तो ऑप्शन ए है N H nine hundred seven, option B है N H nine hundred eight, option C है एन एच एट, ऑप्शन डी है N H nine hundred nine. Try to attempt this question. Answer is A, N H nine hundred seven. ये यमुनानगर से पोंटा साहिब जाता है, उसका नया नाम क्या है? सेवेंटी थ्री ए का N H nine hundred seven. Next question is Shivani नामक स्थान भिवानी के किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर पड़ता है? यानी कि जो शिवानी मंडी है वो कहाँ पर पड़ती है? भिवानी में पड़ती है। तो किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर पड़ता है ये? ऑप्शन ए है N H one fifty two, option B है N H fifty two, option C है एन एच इलेवन, ऑप्शन डी है कोई नहीं। Try to attempt this question. Answer is B, N H fifty two पे पड़ता है ये और इसका पुराना नाम क्या था एन एच फिफ्टी टू का? सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव इसका पुराना नाम था और नया नाम क्या है? N H fifty two. Next question is K M P का पुराना नाम क्या था? ऑप्शन ए है देवीलाल एक्सप्रेसवे, ऑप्शन बी है के जी पी, ऑप्शन सी है पश्चिमी परिधीय, ऑप्शन डी है सभी। Try to attempt this question, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये। Answer is A, Devilal expressway, क्योंकि चौटाला सरकार के समय में इसकी नींव रखी गई थी और 2014-15 में ये कंप्लीट हुआ था, इसलिए इसका जो पुराना नाम था वो क्या था? Devilal expressway. Next question is पहला मानव रहित रेलवे स्टेशन कहाँ पर बनेगा? ऑप्शन ए है नूह, ऑप्शन बी है Hisar, option C Panipat, option D है Rohtak. Try to attempt this question. Answer is B, Hisar में बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज हरियाणा की प्रथम महिला बस ड्राइवर कौन है? ऑप्शन ए है शर्मिला, ऑप्शन बी है पंकज चौधरी, ऑप्शन सी है प्रियंका, ऑप्शन डी है Seema Chaudhary. Try to attempt this question. Answer is B, Pankaj Chaudhary Haryana की पहली महिला बस ड्राइवर है और इसका संबंध कहाँ से है? सिरसा से है। शर्मिला की अगर हम बात करें, ये हरियाणा की पहली कंडक्टर है और इसका संबंध है रेवाड़ी से। नेक्स्ट क्वेश्चन इज केएमपी के बारे में कौन सा कथन सत्य है? इस तरह के जो एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं। ऑप्शन ए है केएमपी की कुल लंबाई तेरह सौ छप्पन किलोमीटर है।
ऑप्शन बी है, यहाँ पर तेरह सौ छप्पन की जगह आएगा 135.6 किलोमीटर। तो यहाँ पर कुछ टाइपिंग मिस्टेक हुई है, क्या रहेगा 135.6 किलोमीटर। ऑप्शन बी है के एम पी चार राष्ट्रीय राजमार्ग से होकर गुजरता है। ऑप्शन सी है K M P six lane expressway है। ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। Try to attempt this question. Answer is D सभी। यहाँ पर जो सभी कथन है वो सत्य है, किसके बारे में? के एम पी के बारे में। जैसे यहाँ पर आया है के एम पी चार राष्ट्रीय राजमार्गों से होकर गुजरता है, तो कौन कौन से? एन एच टेन जिसका नया नाम है N H nine, N H one and two जिसका नया नाम है एन एच फोर्टी फोर, और एन एच एट जिसका नया नाम क्या रहेगा फोर्टी एट। तो ये चारों से होकर गुजरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज के एम पी का दूसरा नाम क्या है? ऑप्शन ए है पश्चिमी परिधि एक्सप्रेसवे, ऑप्शन बी है दिल्ली रोहतक, ऑप्शन सी है दिल्ली अम्बाला, ऑप्शन डी है Delhi Agra. Try to attempt this question. Answer is A पश्चिमी परिधीय एक्सप्रेसवे यानी कि वेस्टर्न पेरिफेरियल एक्सप्रेसवे इसका नया नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज के एम पी का पूर्ण नाम क्या है? ऑप्शन ए है कुरुक्षेत्र मानेसर पानीपत, ऑप्शन बी है कुरुक्षेत्र महेंद्रगढ़ पानीपत, ऑप्शन सी है कुंडली मानेसर पलवल, ऑप्शन डी है Kundli Manesar Pataudi. Try to attempt this question. Answer is C Kundli Manesar Palwal के नाम से इसका नया नाम, इसका नाम क्या है? K M P. Next question is N H seventy one B जिसका नया नाम जो है वो नौ सौ उन्नीस है, हरियाणा के किन दो शहरों को जोड़ता है? ऑप्शन ए है अम्बाला हरिद्वार, ऑप्शन बी है रेवाड़ी पलवल, ऑप्शन सी है यमुनानगर पांवटा साहिब, ऑप्शन डी है Rohtak Faridabad. Try to attempt this question. Answer is B Rewari Palwal को जोड़ता है कौन सा एन एच नाइन हंड्रेड नाइनटीन जिसका जो पुराना नाम है वो क्या था? Seventy one B. Next question is national highway seventy one A जिसका नया नाम है सेवन हंड्रेड नाइन किन दो शहरों को जोड़ता है? ऑप्शन ए है रोहतक करनाल, ऑप्शन बी है रोहतक अम्बाला, ऑप्शन सी है रोहतक पानीपत, ऑप्शन डी है Rohtak Faridabad. Try to attempt this question. Answer is C Rohtak Panipat. Next question is N H one जिसका नया नाम है फोर्टी फोर पर सबसे लंबा ऊपरगामी पुल किस नगर में बना है? यानी कि सबसे बड़ा लंबा पुल कहाँ पर बना है एन एच फोर्टी फोर पर? यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, अम्बाला से लेकर जो दिल्ली तक पड़ता है वो उसे पहले क्या बोला जाता था? एन एच वन बोला जाता था। और दिल्ली से जो आगे पलवल की साइड यानी कि यूपी की साइड चला गया उसे क्या बोला जाता था? एन एच टू बोला जाता था। अब दिन इन दोनों एन एच को मिलाकर एक नया नाम दे दिया गया है एन एच फोर्टी फोर। और इसके ऊपर जो सबसे लंबा पुल है वो कहाँ पर बनाया गया है? ऑप्शन ए है Karnal, option B Kurukshetra, option C Sonipat, option D Panipat. Try to attempt this question. Answer is D Panipat. और पानीपत में ये लगभग पूरे पानीपत को क्रॉस करता है और ये लगभग दस किलोमीटर लंबा है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फरीदाबाद से निकलने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग जिसमें वल्लभगढ़, पलवल, मथुरा व आगरा रास्ते में आते हैं, उसका नाम क्या है? ऑप्शन ए है एन एच वन जिसका जिसका नया नाम जो है एन एच फोर्टी फोर है, एन एच टू जिसका नया नाम N H forty four, N H next है option C N H twenty two जिसका नया नाम है फाइव, ऑप्शन डी है एन एच टेन जिसका नया नाम है nine. Try to attempt this question. Answer is B N H two यानी कि जिसका नया नाम है N H forty four. Next question is उत्तरी परिधीय रोड किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए है द्वारिका एक्सप्रेसवे, ऑप्शन बी है आगरा एक्सप्रेसवे, ऑप्शन सी है ग्रांटलिंक एक्सप्रेसवे, ऑप्शन डी है national highway one. Try to attempt this question. Answer is A Dwarka expressway. Next question is Hisar कौन से राजमार्ग पर स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये भी, क्योंकि HSSC में जैसे लास्ट टाइम जो एग्ज़ाम पूछे गए हैं, जो प्रीवियस एग्ज़ाम में, वो ऐसे ही क्वेश्चन पूछे गए हैं कौन सा शहर किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर पड़ता है। सो ऑप्शन ए है एन एच एट जिसका नया नाम है N H forty eight, N H option B है N H ten, option C है N H twenty two, option D है कोई नहीं। Try to attempt this question. Answer is B N H ten यानी कि जिसका पुराना नाम है और नया नाम क्या है एन एच नाइन। यहाँ पर ये क्वेश्चन आता है हरियाणा का सबसे लंबा national highway कौन सा है? तो national highway सबसे लंबा जो है वो कौन सा है? N H nine. Next question is Dharuhera औद्योगिक क्षेत्र किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है? ऑप्शन ए है दिल्ली जयपुर, ऑप्शन बी है दिल्ली रोहतक, ऑप्शन सी है दिल्ली अम्बाला, ऑप्शन डी है Delhi Agra. Try to attempt this question. Answer is A Delhi Jaipur, जिसका जो पुराना नाम था वो क्या था एन एच एट और जो नया नाम है वो क्या है N H forty eight. Next question is कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग पुरानी संख्या के अनुसार हरियाणा से नहीं गुजरता? ऑप्शन ए है एन एच वन, ऑप्शन बी है एन एच टू, ऑप्शन सी है N H twenty two, option D है N H five. Try to attempt this question. देखो यहाँ पर किसकी बात हुई है, पुरानी संख्या के अनुसार, तो मैंने साथ में आपको नए नाम भी दिए हैं, तो इसमें जो ऑप्शन रहेगा आंसर रहेगा option D N H five. Next question is Ambala किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है? ऑप्शन ए है एन एच वन, ऑप्शन बी है एन एच टू, ऑप्शन सी है N H twenty two, option D है N H ten. Try to attempt this question. Answer is A N H one. Next question is Bahadurgarh किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है? ऑप्शन ए है N H two, option B N H one, option C N H twenty two, option D है N H ten. Try to attempt this question.
Answer is D N H ten, जिसका नया नाम क्या है? एन एच नाइन। और बहादुरगढ़ कहाँ पर पड़ता है? झज्जर में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कालका किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है? ऑप्शन ए है N H one, option B N H two, option C है N H twenty two, option D है N H ten. Try to attempt this question. Answer is C N H two, और जिसका नया नाम क्या है? N H five. Next question is, Haryana के गठन के समय राज्यों में सड़कों की कुल लंबाई कितनी थी? ऑप्शन ए है fifty one hundred kilometre, option B है ten thousand kilometre, option C है forty three hundred kilometre, option D है forty five hundred kilometre. Try to attempt this question. Answer is A fifty one hundred kilometre. और अब टोटल कितनी हो गई है? चौबीस सौ चौरासी किलोमीटर एट प्रेजेंट हो गई है। और अगर सड़कों स्टेट की बात करते हैं, स्टेट में हाईवेज़ की जो लंबाई है वो कितनी है? अठारह सौ एक किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, Kurukshetra में ज्योतिसर तीर्थ स्थल किस मार्ग पर पड़ मार्ग पर स्थित है? ऑप्शन ए है कुरुक्षेत्र पीपली मार्ग, ऑप्शन बी है कुरुक्षेत्र पेहोवा मार्ग, ऑप्शन सी है कुरुक्षेत्र कैथल मार्ग, ऑप्शन डी है कुरुक्षेत्र इस्माइलाबाद मार्ग। Try to attempt this question. Answer is B Kurukshetra Pehowa मार्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हरियाणा में पहली बार मेट्रो कब चली? ऑप्शन ए है इक्कीस जून दो हज़ार दस, ऑप्शन बी है सात जुलाई दो हज़ार दस, ऑप्शन सी है तीस जनवरी दो हज़ार दस, ऑप्शन डी है तेईस सितंबर दो हज़ार दस। Try to attempt this question. Answer is A इक्कीस जून दो हज़ार दस को कहाँ पर चली थी? गुरुग्राम में चली थी हरियाणा में पहली मेट्रो। और रैपिड मेट्रो भी कहाँ पर चली थी? गुरुग्राम से ही चली थी और दो हज़ार चौदह में चली थी। वीडियो कैसी लगी कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिए और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए and press the bell icon, जिससे नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आती रहे। Thank you, thanks for watching.